Hello everyone, this is Rahul Meena. Welcome you all in the official YouTube channel of Adda247 Regulatory Bodies and SO. So दोस्तों, मॉर्निंग में एक वीडियो था जिसके अंदर हमने बताया था कि भाई क्या ये राइट टाइम है आपकी प्रिपरेशन को स्टार्ट करने का, और I think ये राइट टाइम ही है प्रिपरेशन को स्टार्ट करने का। तो उसके बाद हमने सोचा कि क्यों ना आपसे RBI Grade B की कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके साथ शेयर कर ली जाए, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे बच्चे डिसाइड कर चुके होंगे कि सर हमें प्रिपरेशन अपनी स्टार्ट करनी है अब, है ना। अब उसके बाद का जो नेक्स्ट स्टेप होता है बच्चे, वो उसमें क्या क्या है कि भाई आपको ये कुछ चीज़ें जानना ज़रूरी है कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या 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 रहता है इस एग्जामिनेशन में, Exam Pattern क्या होता है इसका, सिलेबस क्या होता है, एग्जामिनेशन डेट क्या हो सकती है इस बार की, है ना। तो ये सारी बातों पर हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो आइए ज़रा शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के सेशन की। The very first thing is that कि आज दशहरा है, तो आप सभी को Adda247 की पूरी फैमिली की तरफ से और हमारी तरफ से दशहरे की हार्दिक शुभकामनाएं। Happy Dussehra to all of you. ठीक है, सो देखिए इस पर क्या है ना कि Adda247 के सारे जो महापैक्स हैं उन सभी पर आज आपको डबल वैलिडिटी के साथ साथ 80% का डिस्काउंट मिलेगा। सर 80% कैसे, तो 70 नहीं लिखा हुआ है, तो 1% एक्स्ट्रा कहाँ से मिलेगा? एप्लीकेशन ऐप के थ्रू। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप एप्लीकेशन ऐप को डाउनलोड कर लें और उसके थ्रू किसी कोर्स में अगर एडमिशन लेंगे आप लोग तो आपको 80% का डिस्काउंट मिलेगा। ठीक है, अच्छा रेफरल कोड आपको ध्यान रखना है Y710, इस रेफरल कोड को यूज़ करें ताकि मैक्सिमम डिस्काउंट आपको ऐसे मिल पाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए एजेंडा जो है बिल्कुल क्लियर होना चाहिए आज के सेशन का कि भाई हम Exam Pattern देखेंगे एग्जामिनेशन का, कि ये जो हमारा एग्जामिनेशन है बेसिकली इसका Exam Pattern क्या होता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा इसका, है ना, RBI Grade B का सिलेबस क्या होगा इसका, और एग्जाम डेट क्या हो सकती है मेनली, है ना। तो ये कुछ बिंदु हैं जिनके ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं आज। ठीक है, चलो दोस्त, सो देखो RBI Grade B एक काफ़ी बड़ा एग्जामिनेशन है देखा जाए तो, है ना, और काफ़ी सारे लोगों का ड्रीम जॉब होता है ये, है ना। तो इसके लिए मेहनत तो हमें करना ही है बेसिकली। ठीक है, तो मेहनत अच्छे से करोगे तो रिजल्ट आप ज़रूर से ला सकते हो उसके अंदर। ठीक है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि अपकमिंग क्लासेस और वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। एप्लीकेशन आपको जरूर डाउनलोड करना यार, क्योंकि इसमें काफ़ी सारा फ्री कंटेंट मिलता है आपके एग्जामिनेशन के लिए, है ना। चलिए, सो देखिए अगर सबसे पहले बात कर लें कि एग्जामिनेशन पैटर्न क्या होता है सर इसका, है ना, इस एग्जाम का एग्जामिनेशन जो Exam Pattern है बेसिकली वो क्या होगा। तो ये जो एग्जामिनेशन है दोस्त, ये तीन से तीन फेज में कंप्लीट होता है आपका, है ना। फेज वन आपका होता है जिसको आप लोग प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन बोल सकते हो, जो कि ऑब्जेक्टिव एग्जाम होता है आपका, राइट। ठीक है, ऑब्जेक्टिव। उसके अलावा आपके पास फेज टू, जब आप फेज वन को क्लियर करोगे यहाँ से, फेज वन को क्लियर करने के बाद आप फेज टू में आप जाओगे तो फेज टू के अंदर आपका ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव दोनों होता है। ठीक है, अच्छा डिस्क्रिप्टिव जो होगा बेसिकली वो पेन पेपर मोड पर नहीं होगा आपका, डिस्क्रिप्टिव जो होगा वो टाइपिंग वाला पार्ट होगा, तो उसके लिए आपको स्पीड उस पर भी इंक्रीज करनी है ना, उस पर भी स्टार्टिंग से थोड़ी सी प्रैक्टिस करते चलेगा आप लोग। ठीक है, हमने कहा ना कि एक बार आपने डिसाइड कर लिया कि सर मुझे RBI Grade B की प्रिपरेशन शुरू करनी है, स्टार्ट कर देना है, और जब स्टार्टिंग करने जाओगे तो फिर धीरे धीरे आपको चीज़ें समझ में आएगी कि मुझे ये भी करना है, ये भी करना है, है ना। इसीलिए हमने कहा कि जल, जितना जल्दी शुरू कर दोगे उतना बेहतर है आपके लिए, राइट। तो फेज़ टू के अंदर आपको ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव दो पार्ट्स होंगे, है ना, इसके अंदर। फिर आप जाएंगे इंटरव्यू के अंदर, है ना, फिर जाएंगे आप इंटरव्यू के अंदर। अब इन सबको अगर देखा जाए तो आपको देखो ये समझ में आना चाहिए कि जब फेज़ वन जो आपके पास होगा वो टोटल टू हंड्रेड मार्क्स का रहेगा आपके पास। फेज़ वन जो रहेगा कितने मार्क्स का, टू हंड्रेड मार्क्स का रहेगा, ठीक है। फिर अगर अपन फेज़ टू की अगर बात कर लें तो फेज़ टू जो होगा आपके पास वो थ्री हंड्रेड मार्क्स का रहेगा बेसिकली, है ना। अभी देखेंगे अपन टोटल और डिटेलिंग के साथ में। और इंटरव्यू की अगर बात कर लें तो सेवेंटी फाइव मार्क्स करेगा, ठीक है। देखिए अगर हम फेज़ वन की अगर बात कर लें, जो ये वाला डेटा है ये सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर है, इसको आपको सिर्फ क्वालिफाई करना है, ठीक है। मतलब जो आपकी फाइनल मेरिट मेरिट लिस्ट बनेगी, जिसका आपका फाइनल सिलेक्शन होगा, उसमें इस वाले पार्ट का एक तरह से देखा जाए तो रोल नहीं होगा, लेकिन दूसरे तरह से देखा जाए तो इस पार्ट का बहुत ज़्यादा रोल है, ठीक है। क्योंकि भाई जब तक आप फेज़ वन क्लियर नहीं करोगे तो आप लोग आगे मूव नहीं कर सकते, है ना। तो इसको इस तरह से मत सोचे कि सर क्वालिफाइंग इन नेचर है, है ना, जस्ट क्वालिफाइंग इन नेचर है, जस्ट क्वालिफाइंग इन नेचर नहीं, उसको क्वालिफाई करना कंपलसरी है, तभी आप लोग आगे मूव कर पाओगे। अदरवाइज तो क्या होगा कि काफ़ी सारे बच्चों की जो छटनियाँ हैं वो यहीं हो जाती है, काफ़ी सारे बच्चे यहीं सर अलग हो जाते हैं, है ना। फेज़ वन, उसके बाद में फेज़ टू और फेज़ थ्री, तो इन दोनों पर आपका डिपेंड करता है फाइनल सिलेक्शन, है ना। इन दोनों पार्ट्स पर आपका फाइनल सिलेक्शन का है डिपेंड करता है बेसिकली, ठीक है। इसमें आपको अच्छा परफॉर्म करना है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और पॉइंट्स पर डिस्कशन करते हैं कि देखिए अगर हम सब्जेक्ट्स की अगर बात कर लें दोस्त, तो आपको quant, reasoning, English, current affairs, है ना, ये फेज़ वन का पार्ट रहेंगे बेसिकली। इधर अगर जाएंगे आप लोग तो मैनेजमेंट हो गया, finance, ASI, current affairs, answer writing और इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव, है ना। तो ये वाला पार्ट आपका किसका रहेगा, फेज टू का रहेगा बेसिकली, है ना। थोड़ा और डिटेलिंग करें इनकी, थोड़ी और डिटेलिंग करें तो देखिए जो फेज़ वन आपका होता है, फेज़ वन जो होता है आपके पास होता है, उसमें जनरल अवेयरनेस के जो क्वेश्चंस आते हैं वो एटी क्वेश्चंस होते हैं, एटी क्वेश्चंस होते हैं, एटी मैक्सिमम मार्क्स आपको मिलते हैं। उसके अलावा ट्वेंटी फाइव मिनट्स का इसमें अंदर क्या मिल रहा है, टाइम ड्यूरेशन मिल रहा है। आप सोचो ट्वेंटी फाइव मिनट्स का टाइम ड्यूरेशन है, तो कई बार ऐसा होता है, मतलब मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा होता है कि बच्चे उस पूरे ट्वेंटी जो एटी क्वेश्चन है उनको रीड भी नहीं कर पाते हैं, है ना, क्योंकि एकदम बहुत ज़्यादा इजी इजी चीज़ें नहीं होगी चीज़ें इसके अंदर ना, थोड़ी सी तो कॉम्प्लिकेटेड होगी, क्योंकि देखो ग्रेड बी लेवल का जॉब है, ग्रेड बी लेवल का जॉब है और इसके अंदर करंट अफेयर्स काफ़ी अच्छे लेवल का पूछा जाता है, राइट, ठीक है। इसके अंदर जनरल अवेयरनेस में जो क्वेश्चंस होते हैं वो काफ़ी अच्छी अच्छी खासे फ्रेमिंग फ्रेम किए होते हैं, है ना। तो बच्चे कई बार तो मतलब एटी क्वेश्चंस तक रीड नहीं कर पाते हैं, इसलिए इसकी कट ऑफ बहुत कम जाती है दोस्तों, कट ऑफ कम जाती है इसकी मेनली, है ना, क्योंकि कट ऑफ कम जाने का एक ही रीज़न होता है कि क्वेश्चन पेपर जो होगा थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा, राइट। अभी हम वो भी डिस्कस करेंगे कि कट ऑफ कितना क्या गया अभी तक का और कितना कितना जा सकता है, है ना। क्वांट की अगर बात कर ले, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड वाले पार्ट की, तो ये काफ़ी सारे बच्चों का पेन पॉइंट बना हुआ होता है, है ना। अब ये दर्द क्यों देता है, क्योंकि इसकी प्रिपरेशन हम लोग नहीं करते हैं, है ना। प्रॉपर तरीके से अगर इसकी एक स्ट्रेटेजी बना के प्रॉपर प्रिपरेशन करोगे, इसको टाइम दोगे, तो ये आपको परेशान नहीं करेगा ज़्यादा, राइट, ठीक है। तो थर्टी क्वेश्चंस होंगे इसके, थर्टी मैक्सिमम मार्क्स होंगे और ट्वेंटी फाइव मिनट्स का टाइम ड्यूरेशन आपको यहाँ पर भी मिलता है, ठीक है। बात अगर इंग्लिश की कर ले तो यहाँ पर थर्टी क्वेश्चंस आपको मिलेंगे।
थर्टी मैक्सिमम मार्क्स और ट्वेंटी फाइव मिनट्स आपको यहाँ पर भी मिलेंगे, है ना। उसके अलावा रीजनिंग सेक्शन की अगर बात कर लें तो 60 क्वेश्चंस दोस्त आपको यहाँ पर मिलते हैं, 60 मैक्सिमम मार्क्स होते हैं, 45 मिनट्स का टाइम ड्यूरेशन आपको यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। तो ये रही आपकी फेज़ वन की पूरी की पूरी कंडीशन की भाई इस तरह से आपको आपके पास रहने वाला डेटा, है ना। यहाँ पर आपके पास सेक्शनल टाइमिंग दे रखा है, सेक्शनल टाइमिंग दे रखा है हमारे पास में, है ना। अब इस देखो ये फेज़ वन जो है ना, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो हमें पता होना चाहिए कि टोटल मार्क्स तो 200 है, आपको समझ में आ रहा है कि टोटल मार्क्स हमारे पास 200 है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस की अगर बात करें तो वो भी हमारे पास कितने 200 है, राइट। अच्छा सर, नेगेटिव मार्किंग होती है क्या? काफ़ी सारे बच्चों के दिमाग में ये एक बात आती रहती है कि सर नेगेटिव मार्किंग होती है क्या इसके अंदर? तो बिल्कुल होती है भाई, 0.25 नेगेटिव मार्किंग इसके अंदर करी जाती है, राइट। मतलब ये मान के चलो कि एक क्वेश्चन अगर गलत करोगे तो 1.25 सीधे माइनस, है ना। वन, वन पॉइंट टू फाइव किससे सर? वन तो वो खुद के गलत कर दिया उसने, और दूसरा वाला जो पार्ट था, है ना, कि पॉइंट टू फाइव का जो पोर्शन था वो उसने कट करा लिया वहां से दूसरे नंबर का, ठीक है। उसके अलावा सेक्शनल टाइमिंग आपको दे रखी है इसके अंदर, सेक्शनल कट ऑफ भी होता है दोस्त, है ना, कि अलग अलग में आपको सेक्शनल कट ऑफ तो बेसिकली क्लियर करना ही है। अभी आपको बताएंगे कि सेक्शनल कट ऑफ कितना कितना जाता है इसका, तो सेक्शनल कट ऑफ क्लियर करना आपको जरूरी होगा, राइट। ओवरऑल कट ऑफ भी क्लियर करना जरूरी होगा, बात समझ पा रहे हो? ओवरऑल कट ऑफ भी आपको क्लियर करना जरूरी होगा। सर सेक्शन निकाला, सेक्शन के साथ साथ आपको ओवरऑल भी निकालना है। और बात कर ले कि मार्क्स नॉट एडेड, तो दोस्त ये जो फेज़ वन है, है ना, कि फाइनल, फाइनल जो सिलेक्शन आपका डिपेंड होता है आपको उस, उसमें इसके मार्क्स ऐड नहीं करे जाते हैं। इसको, इन सबको आपको सिर्फ क्वालिफाई करना है, क्वालिफाई करके बा-, करने के बाद आपको इन फेज़ टू के अंदर पहुंच जाना है, दैट्स इट, ठीक है। बट इसके लिए पढ़ना ज़रूरी है, पढ़ना बहुत ज़रूरी है, राइट। चलिए आगे हम लोग बात अगर कर लें कि सर ये जो फेज़ वन है इसका कट ऑफ क्या जा रहा है, कट ऑफ क्या जा रहा है, तो देखो हमने 2023, 22 और 21 इन तीन ईयर्स का रखा है बेसिकली यहाँ पर कट ऑफ, ठीक है। बाकी का भी रख सकते थे बट इन तीन से अपने को आइडिया लग जाना चाहिए, राइट। तो देखिए सबसे पहले अगर बात कर ले जनरल अवेयरनेस की, तो देखो जनरल अवेयरनेस जो क्वेश्चंस होते हैं कुल मिलाकर कितने मार्क्स के, 80 नंबर का होता है। सेक्शन कट ऑफ कितना जा रहा है इसका, देखो अभी इस बार 2023 में 12 नंबर गया था, 2022 के अंदर भी 12 नंबर गया था, लेकिन उसके पहले 16 नंबर का कट ऑफ गया था। किसमें से? 80 में से। 80 नंबर से कुल मिलाकर, और 80 में से आपको 12 नंबर लाने, सिर्फ 12 नंबर लाने, 80 में से 12 नंबर लाने। तो हम ये नहीं बोलेंगे पूरे के पूरे 80 क्वेश्चंस को रीड करो उस 25 मिनट के अंदर, है ना। लेकिन वहाँ पर आपका क्वेश्चन का जो सिलेक्शन रहना चाहिए वो प्रॉपर रहना चाहिए कि हाँ यार ये जो हम कर रहे हैं वो एकदम बिल्कुल करेक्ट होगा, सही होगा अपने पास, ठीक है। तो अगर 12 नंबर लेके आ जाओगे आप लोग, जो 12 बच्चे 12 नंबर लेके आए थे इस बार, तो उनका वो क्लियर हो गया था एक तरह से, सेक्शन कट ऑफ क्लियर होता, ठीक है। फिर अगर रीजनिंग की अगर बात कर ली जाए तो 60 मार्क्स की होती है, 60 नंबर की रीजनिंग, रीजनिंग होती है हमारे पास, जिसके अंदर से आपका जो कट ऑफ गया था इस बार का 9 मार्क्स गया था, और 2022 का भी 9 मार्क्स गया था। देख रहे हो आप, दोनों में बराबर बराबर गया कट ऑफ, ठीक है। तो मतलब पेपर जो थोड़ा डिफिकल्ट लेवल का था थोड़ा सा। फिर यहाँ पर बात करें तो 12 नंबर कट ऑफ इधर गया था रीजनिंग का, है ना, कब, 2021 में, 2021 के अंदर।
अगर बात कर ले इंग्लिश की, तो इंग्लिश के आपके पास थर्टी मार्क्स होते हैं, है ना। इस बार 4.5 गया था, लास्ट ईयर भी 4.5 गया था, उसके last year six number cut off गया था आपके पास। ये पूरी पिक्चर आपके दिमाग में रहना चाहिए कि सर इतना इतना कट ऑफ जाएगा तो हमें अपना टारगेट स्कोर कितना रखना चाहिए, ठीक है, ताकि हमारा सेक्शन कट ऑफ क्लियर हो जाए। सेक्शन के साथ साथ एक बात हमेशा ध्यान में रखना, ओवरऑल भी निकालना है, ओवरऑल कट ऑफ भी निकालना है आपको, ठीक है। यहाँ पर अगर बात कर ले मैक्सिमम क्वांट की, तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जो है दोस्त, इसमें आपके 4.5 इस बार गया था, है ना, 4.5 लास्ट ईयर गया था और 6 नंबर का कट ऑफ आपका उसके लास्ट ईयर गया था, ठीक है। तो ये कट ऑफ आपके पास। अब अगर यहाँ पर इस इतना सब होने के बाद में अगर ओवरऑल कट ऑफ की अगर बात करते हो आप लोग कि सर ओवरऑल कट ऑफ का क्या सीन है, तो देखो इस बार का जो ओवरऑल कट ऑफ है 54.25, कितना है 54.25 कट ऑफ ओवरऑल। अब इसको ऐड करके तो बनेगा नहीं, है ना, तो मतलब कहीं ना कहीं सेक्शनल के साथ साथ आपको एक पार्ट ऐसा स्ट्रांग होना चाहिए, कोई ना कोई मतलब जो भी है आपकी या तो रीजनिंग स्ट्रांग हो या फिर जीए वाला पार्ट आपका ज़्यादा स्ट्रांग हो, क्वांट स्ट्रांग हो, जो भी पार्ट आपका स्ट्रांग है उनमें थोड़ा एक्स्ट्रा स्कोर करके आपको ओवरऑल कट ऑफ भी क्लियर करना है। तो इस बार का ओवरऑल कट ऑफ कितना गया था 54.25, राइट। सारी कंडीशन सेम थी, लास्ट ईयर भी सारी कंडीशन सेम थी, लेकिन ओवरऑल जो कट ऑफ गया था वो गया था 63.75 2022 के अंदर। कितना गया है 63.75, है ना, 200 में से। फिर अगर इसकी बात करें इसके लास्ट ईयर की, तो 66.75 गया था, 66.75 गया था। तो दोस्तों आपको सेक्शनल के साथ साथ ओवरऑल का भी ध्यान रखना है, है ना। अगर लोग आपको बोले कि भैया इसमें तो चार फोर पॉइंट साढ़े चार नंबर लेके आ जाओ, पाँच नंबर ले आओ, हो गया क्लियर, लेकिन वो ये भूल जाएंगे बोलना कि भैया ओवरऑल भी क्लियर करना आपको, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इन सब सारे सब्जेक्ट्स में आपको मेहनत तो करनी है, स्कोर तो अच्छा लेके आना है इसके अंदर, तो सेक्शनल के साथ साथ आपको ओवरऑल का भी ध्यान रखना है इसमें, ठीक है। तो ये आई थिंक ये पिक्चर पूरी की पूरी आपको क्लियर होगी यहाँ पर, राइट। चलिए थोड़ा और आगे मूव करते हैं। आगे अगर देख लीजिए बच्चे फेज टू के बारे में, तो फेज टू में अगर देखोगे आप लोग तो पेपर वन जो होता है आपका इकोनॉमिक्स एंड सोशल इश्यूज का, है ना, इसमें ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव दोनों पार्ट्स होते हैं। ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव दोनों पार्ट्स होंगे। ऑब्जेक्टिव में जहाँ पर जहाँ पर थर्टी मिनट्स मिलेंगे आपको, फिफ्टी मार्क्स का डेटा आपके पास ये रहेगा, है ना, मतलब फिफ्टी फिफ्टी परसेंट की, मतलब फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का डेटा चलता है एक तरह से कि फिफ्टी परसेंट इसमें, फिफ्टी परसेंट इसमें हो गया, ठीक है। तो फिफ्टी मार्क्स यहाँ मिलेंगे, फिफ्टी मार्क्स यहाँ पर मिलेंगे। ऑब्जेक्टिव में आपके पास थर्टी मिनट्स है, वहीं डिस्क्रिप्टिव में आपको नाइन्टी मिनट्स मिलेंगे। अच्छा, डिस्क्रिप्टिव वाला जो डेटा है इसको ये हमेशा ये आपके दिमाग में रहना चाहिए कि जो डिस्क्रिप्टिव आपका होगा, है ना, जो डिस्क्रिप्टिव एग्जामिनेशन, ये जो डिस्क्रिप्टिव एग्जामिनेशन हमारे वाला होने वाला है, ठीक है, तो ये कोई पेन पेपर मोड पर नहीं होगा, है ना, इसमें पेन पेपर आपको नहीं दिया जाने वाला है। इसको क्या करना पड़ेगा, वही कीबोर्ड वाला, है ना, तो आपको उस पर भी अपनी टाइपिंग स्पीड पर भी थोड़ा काम करना है, है ना, रेगुलर बेसिस पर थोड़ा थोड़ा टाइपिंग स्पीड पर भी काम करते चलिएगा शुरुआत से।
नहीं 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 तो पता चले कि हम यहाँ पर मिस्टेक कर रहे हैं, स्पेलिंग मिस्टेक बहुत ज़्यादा हो रही है उसके अंदर, है ना, क्योंकि वो सब चीज़ें चेक करी जाएगी आप लोगों की डिस्क्रिप्टिव में, है ना। तो इसलिए डिस्क्रिप्टिव में अभी से थोड़ी काम करना शुरू कर देना शुरुआत से। अगर आप लोग अभी भी शुरू अभी स्टार्ट करते हो प्रिपरेशन अपनी, तो अभी भी बहुत अच्छा टाइम है अपने पास, है ना, काफ़ी अच्छा टाइम है, हम अपनी प्रिपरेशन को एक प्रॉपर तरीके से कर सकते हैं और एग्जाम को फोड़ भी सकते हैं, राइट। चलिए, तो ये हो गया। उसके अलावा अगर बात कर ले पेपर टू की, जो इंग्लिश राइटिंग स्किल्स का होता है, तीन क्वेश्चन इसके अंदर आपको करने हैं, है ना। डिस्क्रिप्टिव रहेगा, 90 मिनट्स आपको मिलेंगे, 100 मार्क्स का डेटा ये रहेगा, ठीक है। फिर पेपर थ्री की अगर बात कर ले फाइनेंशियल एंड मैनेजमेंट की, है ना, एफएम की अगर बात कर ले, तो इसके अंदर ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव दोनों पार्ट्स होंगे। ऑब्जेक्टिव आपका thirty minutes fifty fifty marks, descriptive आपका 90 मिनट्स 50 मार्क्स, है ना। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि 300 मार्क्स की कहानी यहाँ चलेगी, चलने वाली फेज टू के अंदर, है ना। फेज टू के अंदर आप तभी मूव कर पाओगे, कभी तभी जा पाओगे, तभी दे पाओगे जब आप फेज वन को क्लियर करोगे। इतना हमेशा दिमाग में रखना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। देखो फिर फाइनल बात आती है हमारे पास किसकी, इंटरव्यू की। किसकी बात आती है हमारे पास, इंटरव्यू की। तो इंटरव्यू जो है वो 75 मार्क्स का होता है, है ना। और फिर आपका इंटरव्यू जो होगा 75 मार्क्स का होगा आपके पास में। और जो फाइनल अपना जो सिलेक्शन होता है बेसिकली, है ना, फाइनल सिलेक्शन जो होगा, एक तो फेज टू जो कि आपका 300 नंबर का है, ठीक है, इंटरव्यू जो कि 75 मार्क्स का है, तो टोटल मिलाकर 375 मार्क्स जो बनेंगे उसके अंदर से आपका फाइनल सिलेक्शन जो है वो डिसाइडेड होगा इसके अंदर, राइट, क्लियर। तो फाइनल सिलेक्शन मतलब आ, अगर सिलेक्शन बात कर लें तो वही कि जो आपके 375 मार्क्स आएंगे इसी में से आपको हो, होने वाला है, ठीक है। और देखो इंटरव्यू के अंदर मतलब ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता है कि आपको इंग्लिश ही आना चाहिए, आप इंग्लिश में ही जवाब दे सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। सभी को मतलब ये ध्यान रखना है कि हमें इंटरव्यू के अंदर हम हिंदी में भी बोल सकते हैं और इंग्लिश के अंदर भी बोल सकते हैं, है ना। हिंदी इंग्लिश दोनों में हम इंटरव्यू दे सकते हैं। इंटरव्यू के लिए भी दोस्तों शुरुआत से प्रिपेयर कर लेना, है ना, थोड़ा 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 शुरुआत से प्रिपेयर करते चलना, नहीं तो लास्ट टाइम में क्या होता है एकदम से बर्डन बढ़ जा बढ़ जाता है, ठीक है। आपने जिस भी फील्ड में अपना ग्रेजुएशन वगैरह किया हो, है ना, उसका भी थोड़ा नॉलेज रखिएगा आप लोग, ठीक है, क्योंकि उस फील्ड से भी रिलेटेड क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, है ना। आपका फैमिली बैकग्राउंड कैसा है उससे भी उसको भी थोड़ा ध्यान में रखिएगा, उन उनकी चीज़ें भी आपको पता होना चाहिए। जैसे अगर आप मान लीजिए आप फार्मर वगैरह हैं, है ना, आपकी फैमिली में आपके पापा वगैरह कोई फार्मर वगैरह है, या फिर मतलब जो भी बैकग्राउंड है तो आपको पता रहना चाहिए। अगर फार्मर का केस है तो फिर पता रहना चाहिए कि कब कौन सी फसल होती है, है ना, कब किसकी बुआई होती है, कब किसकी कटाई होती है, इस तरह से। या फिर आपकी कोई फैमिली बिजनेस है तो उसका नॉलेज आपको रहना चाहिए बेसिकली, ठीक है, क्योंकि इनके ऊपर से भी चीज़ें पूछ ली जाती है, क्लियर है ना, वो चीज़ें भी सारी की सारी पूछ ली जाती है, राइट। तो ये बात आप ध्यान रखें अच्छे से। फिर अगर आगे अगर देखा जाए कि और अगर बात कर लें कि यहाँ पर बात आती है हमारे पास एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ठीक है, कि ग्रेड बी एग्जामिनेशन जो है इसको कौन कौन बच्चा दे सकता है, कि इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो बेसिकली है वो क्या होता है बेसिक, है ना। तो इस पर थोड़ा सा अपन बात कर लें तो <clears throat> देखो दूसरी बात ध्यान रखना कि आज क्या है, आज क्या है, विजयदशमी है, दशहरा है आज, तो Adda247 के सारे जितने भी महापेक्स है सब पर डबल वैलिडिटी वैलिडिटी के साथ साथ 80% का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, है ना। तो एक छोटा सा रेफरल कोड होगा Y seven one zero, इस रेफरल कोड को यूज़ करके आप लोग ना अभी मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हो। अगर लेना चाहे किसी कोर्स में अगर एनरोल करना चाहो then you can use this referral code which is Y seven one zero, ठीक है, इसको कर सकते हैं। लास्ट में आपको बता देंगे कैसे एनरोल कर सकते हो। चलिए तो let's talk about the eligibility criteria. अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर बात कर ले दोस्तों, है ना, क्योंकि देखो आ, हम किसी भी एग्जाम की जब प्रिपरेशन करते हैं ना, या फिर किसी भी चीज़ के लिए प्रिपरेशन करें, तो पहले उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखना ज़रूरी है। अदरवाइज हमने पूरी मेहनत कर ली और लास्ट में आके पता चल रहा है कि यार हम तो इसके लिए एलिजिबल ही नहीं है, है ना, तो फिर वो बड़ा गलत हो जाएगा फिर। इसलिए हमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पहले से पता होना चाहिए कि क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा इस एग्जामिनेशन का। सो देखिएगा, अगर हम बात कर रहे हैं कि एज लिमिट की अगर बात कर लें तो दोस्तों एज लिमिट जो है, लोअर एज लिमिट कितनी है इसकी, 21 है, और अपर एज लिमिट कितनी है, 30 है। ये जनरल कैंडिडेट्स के लिए होती है मेनली, है ना, कि आपकी भाई मिनिमम तो आप 21 साल के होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा 30 साल के हो सकते हैं, है ना, जनरल कैटेगरी के लिए। अब इसके बाद में क्या दे रखा है, देखो हमेशा जनरल कैटेगरी को लेकर चला जाता है। जैसे कट ऑफ के अंदर में हमने जनरल कैटेगरी को रखा गया था क्योंकि बाकी लोगों का जो कट ऑफ होगा वो उससे कम ही होता है, है ना। जनरल कैंडिडेट के कैंडिडेट्स का कट ऑफ वगैरह या फिर एज लिमिट इसलिए बताते हैं क्योंकि बाकी का जो होगा ना उससे कम होगा। अब देखो एज लिमिट की अगर बात कर लें तो यहाँ पर ना अलग अलग कैटेगरी वाइज आपको एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा। अगर आप किसी कैटेगरी में आते हैं, जैसे मैं हम आपसे कहें कि भाई जैसे S C S C S T में अगर आते हैं आप लोग तो आपको पाँच साल का एज रिलैक्सेशन यहाँ पर मिलता है, है ना। एस सी एस टी में कितना, पाँच साल का मिलेगा। ओबीसी वालों को यहाँ पर तीन साल का एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा, मतलब आप लोग थर्टी थ्री ईयर्स तक अपनी इस एग्जामिनेशन में अपीयर हो सकते हो, दे सकते हो, राइट। अगर फिजिकली हैंडीकैप्ड की अगर बात कर लें तो टेन ईयर्स का एज रिलैक्सेशन उनको मिलता है। <clears throat> फिजिकली हैंडीकैप्ड के बाद ओबीसी वाली कैटेगरी में अगर आते हैं तो उनको तेरह साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। वहीं पर एस सी एस टी के अंदर आते हैं अगर फिजिकली हैंडीकैप्ड तो उनको फिफ्टीन ईयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलेगा, है ना। तो एज लिमिट मिनिमम मैक्सिमम के अलावा अगर आप कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा। और देखो अगर अभी आप एलिजिबल हो, अगर आपकी एज है, तो ये मत सोचो कि हमें इतना एज रिलैक्सेशन मिलता है, है ना। आप अगर इस एज में इस लिमिट में आ रहे हो तो उसी में क्लियर करो ना यार एग्जामिनेशन, क्योंकि जब आप ग्रेड बी लेवल पर ज्वाइन करोगे ना तो उसके बाद भी आगे बढ़ने के लिए काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। एक बार ज्वाइन करने के बाद भी आपके पास ढेरों अपॉर्चुनिटीज़ आगे बढ़ने के लिए, है ना। वहीं पर अभी मतलब आपको रुक नहीं जाना है, ठीक है। अब जब इस फील्ड में आओगे आप लोग तो आपको और मालूम पड़ेगा, ठीक है, कि कितनी सारी अलग अलग पोस्टें हैं यहाँ पर, है ना। मतलब चार से पाँच साल के अंदर मतलब प्रमोशनल होते हैं इसमें, ठीक है, वो आपको और बता देंगे आगे, है ना। चलिए अगर दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर हम बात कर लें, किसकी, just just minute just minute, है ना, कि अगर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर बात कर लें तो देखिए यहाँ पर कोई मतलब ऐसी कोई लिमिट नहीं है कि भाई आपका एक पर्टिकुलर फील्ड के अंदर जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए। अगर आप नॉर्मल ग्रेजुएट हैं किसी भी फील्ड से, है ना। आरबीआई ने बोला कि भैया आप किसी भी फील्ड से ग्रेजुएट हो, हमें कोई परेशानी नहीं है, लेकिन अगर आप एलिजिबल हो, अगर आपके अंदर वो क्वालिटी है कि आप ग्रेड बी का एग्जामिनेशन निकाल सकते हो, निकालो आराम से, आके हमारे साथ काम करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो इसमें एज मतलब एजुकेशन क्वालिफिकेशन में कोई दिक्कत नहीं। उन्होंने कहा कि graduation graduation in any discipline, equivalent technical और प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन विथ मिनिमम 60%। लेकिन दोस्त इस पर ध्यान देना पड़ेगा हमको, है ना। जो उन्होंने जो क्राइटेरिया फिक्स किया ना कि भाई मिनिमम जो है ना 60% मार्क्स तो आपके होना चाहिए, ये जनरल कैटेगरी वालों के लिए, है ना, कि 60% तो आपके होना चाहिए मिनिमम, राइट। और वहीं अगर बात कर लें कि 50% होगा किसके लिए, S C S T P W D applicants के लिए, उनके लिए कितना रहेगा, 50% का रहेगा, है ना, उन लोगों के लिए, राइट, ठीक है। और फिर आपसे एक छोटी सी लाइन करी, और post graduation in any discipline, या फिर आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन हो, है ना, इक्विवेलेंट टेक्निकल और प्रोफेशनल qualification with minimum 55% marks. अच्छा देखो यहाँ पर उन्होंने थोड़ा सा बोल रखा है कि भाई अगर देखो आपका ग्रेजुएशन है, अगर आप सिर्फ ग्रेजुएट हो, अगर आप सिर्फ ग्रेजुएट हो तब तो आपके 60% होना चाहिए, तब तो आपके 60%, जनरल की बात कर रहे हैं, तब तो आपके 60% होना चाहिए। लेकिन अगर आपका मान लीजिए पोस्ट ग्रेजुएशन है, आपका अगर पोस्ट ग्रेजुएशन है, ठीक है, तो वो बोल रहे हैं कि भैया 55% मार्क्स भी अगर आपके हैं ना तो चलेगा, 50% 55% मार्क्स भी आपके हैं तो चलेगा, ठीक है। और देखो हमेशा जो है ना, जो आपकी हायर हायर ग्रेजुएशन होती है बेसिकली, है ना, जो आपकी हाई डिग्री होती है उसी को प्रेफरेंस दी जाती है, उसी के मार्क्स मेनली वो लेते हैं वहाँ पे, है ना। तो इस बात का ध्यान रखें। और ये कहा गया आप लोगों से pass marks for S C S T P W D, इनके लिए तो भाई कोई मतलब जो आप अगर आप लोग किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, S C S T P W C category से बोलते हैं, तो यहाँ पर सिर्फ पास मार्क्स कि भैया पास हो जाओ, हमने कोई क्राइटेरिया नहीं फिक्स किया कि आपके इतने परसेंट मार्क्स होना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। समझ में आ गया? ए, मतलब अगर हम बात कर लें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, अगर जनरल कैटेगरी से हुए, सिर्फ ग्रेजुएट है आप, सिर्फ ग्रेजुएशन किया आप लोगों ने, तो आपके 60% मार्क्स होना चाहिए, दैट्स इट. अगर S C S T P W D के कैटेगरी में अगर आते हैं आप लोग तो आपके 50% मार्क्स होना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात कि सर अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है तो पोस्ट ग्रेजुएशन किया है तो जनरल कैंडिडेट्स के 55% मार्क्स भी अगर होंगे तो वो एलिजिबल है इसके लिए, है ना। अगर मान लो इधर आपके मार्क्स नहीं लेकिन आपने यहाँ पर 55% मार्क्स स्कोर किए हैं तो आप एलिजिबल है इसके लिए, राइट। और जो आपकी हाई डिग्री रहेगी उसी को प्रायोरिटी दी जाएगी। वहीं पर अगर बात कर ले कि जो एस सी एस टी और P W P W B D के अंदर अगर आ रहे, आ रहे हैं तो पोस्ट ग्रेजुएशन में अगर आप पास भी हैं तब भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो एप्लीकेशन में कोई दिक्कत नहीं आना चाहिए भाई, ये मामला क्लियर है आपका, ठीक है। चलो अब इसके बाद में एक और जो सबसे बड़ा वो आता है डेटा कि सर हम कितनी बार अटेम्प्ट कर सकते हैं। देखो सबसे पहली बात तो ना ये क्वेश्चन ही पूछना गलत होता है आप लोगों का कि सर हम कितनी बार अटेम्प्ट कर सकते हैं। अरे कोशिश करो ना कि एक ही बार में निकालना इस एग्जामिनेशन को, है ना। बट फिर भी कोई बात नहीं, हम बता देते हैं आपको कि नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स कितने हैं। देखिए जो जनरल कैटेगरी जो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जनरल कैंडिडेट्स ई डब्ल्यू एस के अंदर अगर जाएंगे तो इनके लिए ना सिक्स अटेम्प्ट्स हैं। कितने अटेम्प्ट्स हैं दोस्तों आपके पास? छः अटेम्प्ट्स हैं। और देखो ये छः अटेम्प्ट्स ना मोर देन सफिशिएंट है।
छः अटेम्प्ट्स में एक एक अटेम्प्ट में समझ में आ जाएगी कहानी, अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे, हो सकता है कि पहले अटेम्प्ट में आपका निकल जाए। अगर पहले अटेम्प्ट में नहीं निकलेगा तो फिर हम वापस से प्रिपेयर करेंगे खुद को, और अगला जो अटेम्प्ट आएगा तब तक तो हम किसी भी तरह से उसको फोड़ देंगे। और खुदा ना खास्ता वो नहीं, वो भी नहीं निकला तो तीसरे अटेम्प्ट में तो एनी how निकलना ही है उसको, क्योंकि अब अब आपको अब आप सीख चुके हो, एक बार में सीखा कुछ कुछ, फिर दूसरी बार में फिर आपने और सुधार कर लिया, अब तीसरी बार में पूरी तरह से रेडी होकर निकाल सकते हो एग्जामिनेशन को, है ना। ऐसा नहीं है कि तीन अटेम्प्ट तक जाना पड़ेगा, अगर आप में वो क्वालिटी है, अगर आप कैपेबल हो तो पहले ही अटेम्प्ट में उस एग्जाम को फोड़ सकते हो, निकाल सकते हो आराम से, ठीक है। बस डिसिप्लिन ज़रूरी है, ओके, डिसिप्लिन आपकी ज़रूरी है और कंसिस्टेंसी ज़रूरी है इसके अंदर, ठीक है, बाकी सब काम हो जाता है, क्लियर। और बाकी फिर S C S T O B C की अगर बात करें, पी डब्ल्यू बी डी की, तो इसमें कोई लिमिट नहीं है, आपके पास अनलिमिटेड ऑप्शन है, अनलिमिटेड मौके हैं, आप कितनी भी बार में दे सकते हो, लेकिन फिर भी एक से दो अटेम्प्ट में आप भी निकाल लोगे आराम से, कोई तकलीफ नहीं आएगी, है ना। तो ये अटेम्प्ट्स की बात हो गई, तो इससे रिगार्डिंग अब क्वेश्चन आपका नहीं होना चाहिए। अच्छा, कई बार ना बच्चे आ, मतलब होते हैं, बहुत सारे बच्चे होते हैं, ये हमने उन्हीं के जो क्वेश्चंस होते हैं ना मेनली, जो Adda247 की हमारी वेबसाइट है, वहाँ पर नीचे ऑप्शन होता है क्वेश्चंस का, तो उसमें बच्चों के रहते हैं कई बार क्वेश्चंस कि सर मैं फाइनल ईयर स्टूडेंट हूँ, क्या मैं एलिजिबल हूँ, मैं फाइनल ईयर स्टूडेंट हूँ, क्या मैं एलिजिबल हूँ? तो भाई साहब नो, आप एलिजिबल नहीं हो, ठीक है। डिग्री होना चाहिए, उसके मार्क्स होना चाहिए बेसिकली, है ना, फिलअप करो, उसके बाद भरो आराम से, ठीक है। इतनी जल्दबाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अपना टाइम लो, संभलो, पहले सोचो कि क्या करना है क्या नहीं करना है, उसके बाद आप अपेयर करो ना। ऐसा थोड़ी ना कि किसी ने बोल दिया कि भैया बैंक के एग्जाम की प्रिपरेशन करना और आप लग गए, है ना। तो थोड़ा सा अपना टाइम लो, सोचो, चीज़ों को समझो कि हम निकाल भी सकते हैं कि नहीं निकाल सकते हैं, नहीं तो क्या मतलब काफ़ी टाइम वेस्ट करने से इधर, है ना भाई। सबको अपनी क्वालिटी के बारे में पता रहता है, ठीक है। धीरे धीरे हम हमें खुद के बारे में नॉलेज भी हो जाता है कि अपन कितने कैपेबल है, क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो हमें आइडिया रहता है कि यार अपने एग्जाम को निकालेंगे या फिर नहीं निकालेंगे, राइट, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। उसके अलावा is distance education considered valid? हाँ बिल्कुल, ये कंसिडर कर, करेंगे, है ना। अगर ऐसा भी कुछ कर रखा आपने एजुकेशन में तो कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, ठीक है। इस पोस्ट ग्रेजुएशन नेसेसरी? भाई पोस्ट ग्रेजुएशन नेसेसरी बिल्कुल नहीं है, है ना, ये मत सोचो। अगर आपको लग रहा है कि सर क्या मेरे को पोस्ट ग्रेजुएशन करना पड़ेगा, तो नहीं है। आपसे पहले ही कहा है कि अगर आप नॉर्मल ग्रेजुएशन नॉर्मल ग्रेजुएट है तो you can appear for this examination, आप इसमें आराम से अपेयर हो सकते हो, है ना। हाँ, पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आपके पास है तो वो एक अच्छी अच्छा मौका आपके पास कि अगर आपके मार्क्स कम है ग्रेजुएशन में, इधर आपके 55% भी, तो आराम से कर, कर लोगे, है ना। चलिए, उसके अलावा कहा गया marks to be obtained are in each semester और एग्रीगेट, है ना, कि भाई ये इसमें क्या क्या रहेगा सर? तो भैया सेमेस्टर का कुछ नहीं है, एग्रीगेट वाला मामला देखा जाएगा आप लोगों का, है ना। जो एग्रीगेट वाले में बनेगा वो आपका मामला देखा जाएगा उसके अंदर, ठीक। चलो, तो ये बातें सारी की सारी आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। अब अगली बात आती है कि सर ठीक है, हमने सब समझ लिया, कि Exam Pattern समझ में आ गया, फेज़ वन का क्या है, फेज़ टू का क्या है, कट ऑफ समझ में आ गया, कट ऑफ कितना क्या जाता है हमारे पास में, ओवरऑल कट ऑफ कितना जाता है, सेक्शनल कट ऑफ कितना जाता है। अब बारी आती है अपने पास किसकी, सारी चीज़ें हो गई, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी हो गया। अब आप समझ में आ गया कि सर हाँ मैं इसके लिए पढ़ सकता हूँ, मैं भर सकता हूँ फॉर्म, आपने डिसाइड कर लिया। अब इसके बाद की अगली कहानी आती है। तो अगली कहानी दोस्त ये रहेगी कि सर syllabus क्या है इसका, इसका syllabus क्या है बेसिकली, है ना। तो syllabus के बारे में अगर हम चर्चा करें तो दोस्तों देखो एक्चुअली क्या है ना कि RBI Grade B का ना कहीं syllabus दिया ही नहीं है। अगर हम थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो RBI Grade B का syllabus दे के नहीं रखते हैं, फेज़ वन का तो बिल्कुल नहीं मिलता अपने को। लेकिन हम लोगों ने क्या किया है कि जैसे इतने साल हो गए पढ़ाते हुए यार, तो प्रीवियस ईयर का एनालिसिस किया, एनालिसिस किया प्रॉपर तरीके से, ठीक है, 2023 22 जितने भी एग्जामिनेशन है सबका एनालिसिस किया प्रॉपर तरीके से। उसमें देखा कि यार किस किस टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, है ना, कहाँ कहाँ से चीज़ें पूछी गई हैं आप लोगों को, आप लोगों को, तो उसी बेसिस पर हम लोगों ने syllabus पूरा डिसाइड कर रखा है, ठीक है। क्योंकि ये सब चीज़ें पूछी गई है तो आगे भी ये चीज़ें पूछी जाएगी, इन्हीं में से चीज़ें बनेगी आप लोगों के पास में। जैसे हम बात कर ले इसकी रीजनिंग की, तो दोस्तों रीजनिंग की अगर बात कर ले तो रीजनिंग के अंदर देखिए आपके पास ना ये सारा पार्ट होता है रीजनिंग में, रीजनिंग में सारा पार्ट जिसके अंदर इनइक्वलिटी हो गया, कोडिंग डिकोडिंग हो गया, सोलिज्म हो गया आपके पास, मशीन इनपुट आउटपुट हो गया, डेटा सफिशिएंसी हो गया, है ना, आर्ग्यूमेंट्स हो गया अपने पास, अल्फा न्यूमेरिकल सिंबल सीरीज होगी आपके पास, पजल एंड सिटिंग अरेंजमेंट, है ना, पजल और सिटिंग अरेंजमेंट। देखो ये जो डेटा, ये जो पार्ट है, अगर आपकी कमांड इस पर भी अच्छे से रहती है ना तो भी अब काम बन जाएगा आप लोगों का। अगर आपने पजल सिटिंग अरेंजमेंट को अच्छे से कर लिया इधर, ठीक है, तो भी काम आपका बन जाएगा आराम से, ठीक है। इसमें बहुत सारी चीज़ें रहती है, पजल सिटिंग अरेंजमेंट तो आपको आना ही चाहिए किसी भी तरह से, कोई भी एग्जामिनेशन आप जा रहे हो, क्योंकि रीजनिंग यार देखो साठ नंबर की आती है, रीजनिंग साठ नंबर की आती है, बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है आपके ग्रेड बी एग्जामिनेशन के लिए, है ना। रीजनिंग और आपका जो जीए वाला पार्ट है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट, क्योंकि वो अस्सी नंबर का है, साठ नंबर का है, तो इसमें टाइम तो आपको देना पड़ेगा, टाइम तो देना पड़ेगा, ठीक है। माना कि सेक्शन कट ऑफ नौ नंबर के आसपास ही जाएगी, लेकिन हमें सिर्फ नौ नंबर पर सीमित नहीं रहना है, है ना। हम क्यों नौ नंबर पर सीमित रहे, हमें अपने दिमाग में एक बात बैठा लेनी है कि मुझे सेक्शन के साथ साथ ओवरऑल भी निकालना है, तो इसलिए ध्यान रखो रीजनिंग में ये सारे सारे सब्जेक्ट्स मतलब टॉपिक्स है जिसके अंदर सिटिंग अरेंजमेंट और पजल, इसको तो अच्छे से टाइम देना दोस्त, है ना। वर्बल रीजनिंग हो गया आपके पास, ऑर्डर रैंकिंग वाला पार्ट हो गया, अरेंजमेंट एंड एंड पैटर्न्स हो गया आपके पास, ब्लड रिलेशन हो गया, डायरेक्ट डायरेक्शन एंड डिस्टेंस हो गया, तो ये वाला पार्ट आपका रहेगा किसका, रीजनिंग का, ठीक है। अच्छा, रीजनिंग के लिए <clears throat> ये आपके पास रीजनिंग तो प्रिपेयर कर लोगे। अब देखो आप लोग किसी पेड बैच के थ्रू करो या फिर सेल्फ स्टडी करो, करो डजेंट मैटर। अगर आप कैपेबल हो, कर सकते हो सेल्फ स्टडी से तो कर लो आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना, बट करना है। लेकिन हमें कोई ना कोई रिसोर्स चाहिए रहता है, एक कोई ना कोई एक, एक हमें पर ऑप्शन होना चाहिए कि भाई कहाँ से प्रिपरेशन कर लें, ठीक है। तो देखो रीजनिंग के लिए हम आपको सजेस्ट अगर करें तो एक बुक है, आई थिंक आप सब लोग जानते हो सौरभ सर को रीजनिंग के लिए, है ना, सौरभ सर है, तो सौरभ सर की बुक है एक चैंपियंस रीजनिंग, है ना, और उसके अलावा Adda247 की एस रीजनिंग है, है ना। या तो आप एस रीजनिंग के लिए जा सकते हो, एस रीजनिंग भी अच्छी बुक है, ठीक है, या फिर आप सौरभ सर की बुक ले सकते हो, ये वाली बुक रीजनिंग के लिए। इसमें बच्चों आ, मतलब हर हर कुछ मतलब सब कुछ मिलेगा इसके अंदर, है ना। और ये बुक मतलब काफ़ी अच्छी है रीजनिंग के लिए, और इसमें मतलब हर एक लेवल के क्वेश्चन सर ने करा रखे हैं, अलग अलग तरह की different different kinds of puzzles है इसमें, सेटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चन है, और जो क्वेश्चंस की हायरार्की इस बुक के अंदर मिलेंगी ना, मतलब वो क्लास है, ठीक है। मतलब हमने देखी है बुक पूरी, ठीक है। तो इसके अंदर जो क्वेश्चंस का जो अरेंजमेंट किया गया है एकदम सिस्टमेटिक वे में आपको मिलेगा, प्रॉपर एक्सप्लेनेशन मिलेगा स्टार्टिंग में बेसिक्स के थ्रू कि भाई कैसे कैसे करना है, उसके बाद में क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपको मिलेगी। मतलब ऐसे step by step question increase हो रहे हैं, मतलब बहुत प्यारी बुक है। अगर आप लेना चाहे रीजनिंग के लिए तो I think this is the best book, okay. तो ये ले सकते हैं आप लोग, है ना, अपने ऊपर ध्यान रखिएगा। अच्छा ध्यान रखो कि बुक्स अगर लेनी है तो रेफरल कोड है ना ये वाला यूज़ करना आप लोग, कुछ और मत कर लीजिएगा। अगर बुक्स लेनी है तो वाई सेवन वन जीरो एस, और अगर पेड बैच लेना है तो Y zero Y seven one zero इसको, ये पेड बैच के लिए है और ये बुक्स वगैरह के लिए, बुक्स और टेस्ट सीरीज के लिए, और ये आपका पेड बैच के लिए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो दूसरा वाला का पार्ट अगर हम लोग देखें तो अपना है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, है ना, क्वांट सेक्शन। तो दोस्त देखो क्वांट सेक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नो डाउट, है ना। इसमें बच्चे रुकते हैं, बच्चों को डर इसी से लगता है, है ना, और फिर लास्ट में आते हैं कि सर कुछ बता दो कि अपना कट ऑफ निकल जाए, तो ध्यान रखो कि इसको टाइम देना पड़ेगा थोड़ा सा, है ना। डरने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं यार, आपने अगर इसके बेसिक्स क्लियर कर लिए, है ना, बेसिक्स पर थोड़ा सा फाउंडेशन वाले पार्ट पर अगर काम कर लिया आपने, तो आपको पक्का बता रहे दिक्कत नहीं आएगी। देखो इसमें से मार्क्स कहाँ कहाँ से निकाल सकते हो बड़े आराम से। सबसे देखो ये सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन वाला जो पार्ट है, ये लास्ट दो ईयर से नहीं पूछा गया है, पिछले दो साल से नहीं पूछा गया, मतलब इस बार भी नहीं पूछा है, लास्ट ईयर भी नहीं पूछा है, लेकिन उसके पिछले बार में अप्रोक्सीमेशन और सिंप्लीफिकेशन से भी क्वेश्चंस आए हैं, है ना। तो आपका कैलकुलेशन पार्ट बढ़िया बढ़िया होना चाहिए इसके अंदर। नंबर सीरीज, दोस्तों नंबर सीरीज से क्वेश्चन आपको देखने को मिलते ही मिलते हैं, नंबर सीरीज से तो आना ही आना है क्वेश्चन, दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा इनइक्वलिटी, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, तो इसके अंदर से आपके पास क्वेश्चंस पूछे गए हैं, है ना। तो इन दोनों पार्ट, ये दो पार्ट्स तो फिक्स हो गए इनके, ये दो पार्ट्स तो फिक्स हो गए, मतलब तीन चार नंबर के आसपास तो, या फिर चार से पाँच नंबर तो आपके इधर से ही मिल जाएंगे, है ना, ये वाले पार्ट से अगर किस्मत अच्छी रही तो। उसके बाद में फिर quantity comparison, data data interpretation. अब डेटा इंटरप्रिटेशन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखो डीआई के ना तीन क्वेश्चन के आसपास आ जाते हैं इससे। कितने क्वेश्चन? तीन क्वेश्चन। तीन क्वेश्चन मतलब पंद्रह मार्क्स तो आपके इधर ही हो गए सर। कितने हो गए? पंद्रह मार्क्स इधर हो गए, ठीक है। देखो टोटल जितने भी क्वेश्चन आएंगे सारे के सारे क्वेश्चन बनाने नहीं होते अपने को, सारे क्वेश्चन नहीं बनाने होते हैं। अगर हम लोग बारह से बारह से सोलह की रेंज में अपना टारगेट फिक्स करते हैं कि बारह से सोलह नंबर मेरा टारगेट है क्वांट के अंदर, तो वो भी अच्छा अच्छा स्कोर होता है एक तरह से। कि बारह से सोलह नंबर आप टारगेट लेके चल रहे हो ना आप लोग, तो वो भी बेस्ट है, ठीक है। उतना भी कर लो तो अगर कर लोगे तो नैया पार लग जाएगी अपनी, ठीक है। बट ठीक है, उसके अलावा अगर ये टॉपिक्स की अगर बात कर लीजिए जिसके अंदर आपका परसेंटेज हो गया, परसेंटेज हो गया और रेशियो प्रोपोर्शन हो गया, ये तो एकदम ऐसे टॉपिक्स है जिनको हम बिल्कुल नहीं छोड़ सकते, राइट। तो हमने क्या कहा कि नंबर सीरीज, इनइक्वलिटी, क्वाड्रेटिक इक्वेशन वाला पार्ट हो गया, ठीक है। उसके अलावा रे परसेंटेज वाला पार्ट है, रेशियो प्रपोर्शन है। ये ऐसे टॉपिक है जिनको करना ही करना है, क्योंकि परसेंटेज और रेशियो प्रपोर्शन अगर आपने किया तो आप लोग डीए पर अच्छे से काम कर लोगे। अगर डीआई अर्थमेटिक नहीं है तो, है ना, अगर अर्थमेटिक डीआई नहीं है, नॉर्मल डीआई आपके पास है, वो भी मिक्स्ड मिक्स्ड चार्ट की रहेगी आपके पास में, तो उस पर काम कर लोगे आराम से आप लोग, है ना, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। बाकी जो देखो अगर रेशियो प्रपोर्शन कर लिया आपने तो आप लोग पार्टनरशिप को आराम से कर लोगे, मिक्सचर एलिगेशन अच्छा अच्छे से कर लोगे आप लोग, एवरेज आपका आराम से बन जाएगा, ठीक है। इनसे भी क्वेश्चंस पूछे गए दोस्त, राइट। और फिर प्रॉफिट लॉस, SICI, ये टॉपिक्स काफ़ी आसान है, है ना। उसके अलावा यहाँ से अगर इधर से अगर आते हैं आप लोग तो इधर से ना ज़्यादा कुछ नहीं करना है, लेकिन time and work, time and work वाला पार्ट हो गया आपके पास में, पाइप एंड सिस्टम हो गया, इनको तो कर ही लेना, ठीक है। और बाकी फिर और भी टॉपिक्स हैं, है ना। तो ये पूरा का पूरा सिलेबस एक तरह से क्वांट का अगर देखोगे तो, है ना, इन्हीं सब में से क्वेश्चंस पूछे गए हैं अभी तक जितने भी एग्जामिनेशन आए हैं। और अभी कुछ दिन में मतलब हम क्वांट की स्ट्रेटजी भी आपके साथ शेयर करेंगे कि किस टॉपिक को किस तरह से प्रिपेयर करना है आपको, क्वांट को कैसे अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं हम RBI grade B level पर, है ना, ठीक है। तो उसकी स्ट्रेटजी पूरी लेके आएंगे, बट फिलहाल में आप सिलेबस समझ लीजिए कि इस तरह का सिलेबस आपके पास है, है ना। टाइम देना पड़ेगा, अर्थमेटिक स्ट्रॉन्ग करोगे तभी आप लोग क्वांटिटी कंपैरिजन के क्वेश्चंस और डेटा सफिशिएंसी के क्वेश्चंस, क्योंकि देखो इस बार का जो है ग्रेड बी का एग्जामिनेशन था ना, उसमें डेटा सफिशिएंसी के क्वेश्चन आए थे, स्टेटमेंट बेस्ड वो क्वेश्चंस आए थे, है ना। तो बच्चे उलझ जाते हैं उसके अंदर। अब उलझते इसलिए हैं क्योंकि बेसिक्स क्लियर नहीं रहते हैं, है ना। वो सिर्फ ट्रिक, देखो ये ग्रेड बी का जो एग्जामिनेशन है इसमें ट्रिक काम नहीं करेगी, रट के जाओगे कुछ चीज़ें तो भूल जाओगे, वहाँ पे कुछ काम नहीं आने वाली। हाँ, आपकी बेसिक से बनेगी, इक्वेशन फ्रेम करके क्वेश्चन बन रहे तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि वेरिएबल बेस्ड अगर क्वेश्चन आते हैं इसमें तो आपको यार इक्वेशन बनानी पड़ेगी वहाँ पे, है ना। तो एक्स वाई से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है इसके अंदर, आराम से चीज़ों को कर सकते हो आप लोग, है ना। लेकिन उस वे में, उस डायरेक्शन में आपको अच्छे से अपनी प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, राइट, ठीक है। चलो उसके बाद में अगर हम आगे बढ़े तो सर बुक्स कौन कौन सी ले सकते हैं, तो देखिए एस क्वांट ले सकते हो आप, इसके लिए एस क्वांट ले सकते हो। उसके अलावा अगर हम बात करें डेटा इंटरप्रिटेशन के लिए Adda247 की ये वाली बुक्स है, इसको भी ले सकते हैं, ठीक है। दोस्तों आ, ग्रे मतलब एस क्वांट के अंदर ना अभी फिलहाल में आपको मतलब देखा जाए तो एकदम हाई लेवल के जो क्वेश्चन होते हैं ग्रेड बी वाले वो नहीं मिलेंगे। इसके साथ साथ हमारे क्लास नोट्स, मतलब हमारी क्लास की जो पीडीएफ है बेसिकली पीडीएफ, क्लास पीडीएफ, ठीक है, वो काफ़ी काफ़ी रहेगी, है ना। जो बच्चे अभी भी मतलब पेड बैचेस के अंदर है फिलहाल में, तो अगर किसी से कोई कॉन्टैक्ट आपका कभी हो तो उनसे पूछना कि क्वांट की क्लास के अंदर तो उनको इतना मटेरियल मिल जाता है कि वो कर ही नहीं पाते हैं, है ना। और ऐसा भी नहीं कि मतलब सिंपल सिंपल लेवल की क्वेश्चंस नहीं, इसमें जो ग्रेड बी लेवल को टच करते हैं क्वेश्चन, जो ग्रेड बी लेवल के हैं क्वेश्चंस, वही क्वेश्चन हम उनको प्रोवाइड करते हैं। हाँ, लेकिन उसमें हायरार्की होती है, पहले उनका थोड़ा बेसिक बेस बनाने के बाद में धीरे धीरे करके उसमें क्वेश्चंस का लेवल हम धीरे धीरे करके इंक्रीज कर लेते हैं, है ना, लेवल इंक्रीज कर देते हैं, है ना, और नंबर ऑफ क्वेश्चन भी हम अच्छा खासे उनको प्रोवाइड करते हैं। तो वो और उसके साथ साथ ये एस क्वांट, अगर ये दो चीज़ें उन्होंने सॉल्व कर ली तो कोई दिक्कत नहीं है। ध्यान रखना, अगर बुक्स वगैरह लेनी है तो रेफरल कोड आप लोग यूज़ करेंगे Y seven one zero S, ठीक है, और पेड बैच के लिए आप लोग इस रेफरल कोड को यूज़ करेंगे। बताते चल रहे हैं, कहीं भूल ना जाओ इसलिए, है ना। आगे बढ़ते हैं।
अगला है दोस्तों इंग्लिश के लिए, ठीक है। तो देखो यार इंग्लिश ना ग्रेड बी की उतनी ज़्यादा डिफिकल्ट होती नहीं है, है ना। To be to be very honest, English जो है ग्रेड बी लेवल की बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होती है, है ना। इसमें आपको ना रीडिंग हैबिट पर काम करना है, रीडिंग हैबिट पर काम करना बहुत ज़रूरी है इसके अंदर, राइट। रीडिंग हैबिट जितनी आपकी अच्छी होगी ना, उतना ज़्यादा आप इंग्लिश के अंदर परफॉर्म कर पाओगे, राइट। उसके अंदर देखिए आप लोग ना न्यूज़पेपर वगैरह ले सकते हो, न्यूज़पेपर है, उसके अलावा एस इंग्लिश है, इस पर ये एस इंग्लिश आप ले लीजिएगा, है ना। न्यूज़पेपर रीडिंग प्रॉपर रखिएगा अच्छे से। और इसके अंदर भी देखो जो, क्योंकि इसको अगर कर लोगे ना न्यूज़पेपर तो, तो दो तरह से फ़ायदा करेगा आपका, जीए वाला पोर्शन भी कंप्लीट करेगा, इंग्लिश आपकी अच्छी हो जाएगी, इंटरव्यू के लिए भी काम आएगा ये, राइट। तो इसको तो तीन तीन फायदे हैं देखा जाए तो न्यूज़पेपर रीडिंग के तो, है ना। तो इसको अच्छे से कर लीजिएगा। इंग्लिश के अंदर सिर्फ ये वाला पार्ट कर लें, है ना, क्योंकि इसके अंदर यार वही देखो एंटोनिम सिनोनिम्स पूछे जाते हैं मेनली, एंटोनिम सिनोनिम्स हो गए आपके पास में, है ना, आरसी हो गया आपके पास में, उसके अलावा तो फिर डिस्क्रिप्टिव वाला पार्ट है। तो सब जगह आपकी रीडिंग हैबिट काम आएगी। रीडिंग हैबिट जितनी अच्छी होगी आपकी, जितना रीड करोगे उतना ज़्यादा आप रिफ्लेक्ट कर पाओगे। क्योंकि देखो जब बंदा कोई चीज़ पढ़ता है ना तो वही चीज़ उसके मतलब उस तभी वो कुछ बोल पाएगा। अगर उसको नॉलेज ही नहीं कुछ तो क्या बोलेगा फिर बेसिकली, है ना। तो नॉलेज के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा बेसिकली। जितना पढ़ोगे उतना नॉलेज बढ़ेगा आप लोगों का, उतना अच्छा इंटरव्यू में परफॉर्म कर पाओगे, अच्छा उतना अच्छा डिस्क्रिप्टिव में परफॉर्म कर पाओगे। और देखो इसको न्यूज़पेपर को पढ़ने के फ़ायदे और भी, जैसे एडिटोरियल वाला पार्ट पार्ट जिसका हो गया, है ना, एक जो भी इकोनॉमिक्स वाला पार्ट होता है उसको रीड उसको रीड करो अच्छे से, वहाँ से काफ़ी अच्छी आपको टर्मिनोलॉजीज मिलेगी, है ना। हो सकता है तो उनके थोड़े थोड़े नोट्स बना लो आप लोग, राइट। और जब आप लोग डिस्क्रिप्टिव राइटिंग करोगे ना, तो डिस्क्रिप्टिव राइटिंग में भी उन टर्मिनोलॉजीज को यूज़ करना, तो उसका एक अलग अलग इंप्रेशन जाता है। आपकी स्पेलिंग सही होना चाहिए, स्पेलिंग गड़बड़ नहीं करनी है, तो उसके लिए प्रैक्टिस भी करना पड़ेगी शुरुआत से, है ना। तो छोटी छोटी देखो छोटी छोटी चीज़ें हैं, उन सब का ध्यान रखोगे तो आपको लगेगा यार ये सब चीज़ें अपन ओवरकम करते चलते हैं। क्योंकि कई बार ना, जैसे आ, अगर हम स्पेलिंग की बात कर लें तो स्पेलिंग मिस्टेक होती है, हमसे भी मिस्टेक स्पेलिंग मिस्टेक होती है, ठीक है। तो वहाँ पर जैसे ऑफलाइन जब रहता था पेन पेपर वाला मोड, तब तो वहाँ पर आपको स्पेलिंग याद नहीं तो इस तरह से घींच दिया उसको। लेकिन भाई यहाँ तो टाइपिंग करना है तो टाइप करने में कुछ कर नहीं सकते आप, स्पेलिंग जितनी वो लिखनी पड़ेगी प्रॉपर, तो स्पेलिंग अच्छे से याद रहना चाहिए, है ना। जितनी भी टर्मिनोलॉजी है वो सारी की सारी अपने को पता रहना चाहिए इसकी, राइट। इसलिए न्यूज़पेपर रीडिंग बहुत ज़रूरी है, अच्छे से करना आप लोग, ठीक। चलिए आगे अगर देखा जाए कि सर ये फेज़ वन में जीए का जो पोर्शन है दोस्त, तो जीए का पोर्शन देखो जो स्टैटिक है, स्टैटिक वाला जो पार्ट आता है उससे उसी से आपको 10 से 15 क्वेश्चन तो स्टैटिक वाले से मिल जाएंगे, है ना। स्टैटिक जीके के जो टॉपिक्स है बेसिकली इन्हीं से आपको मतलब 10 से 15 क्वेश्चन तो मिल जाने वाले हैं, राइट। इसके अंदर आपके नेशनल पार्क्स हो गए, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हो गए, एयरपोर्ट लोकेशंस हो गए, स्टेडियम्स हो गए ना, location of dams, rivers, heritage sites, folk dance, regional festivals, nuclear and thermal power power से है ना, सीसीसी हो गया, bank, national national bodies, political politics and movies, इससे रिलेटेड कुछ कुछ क्वेश्चन आपके बन सकते हैं, राइट।
उसके अलावा फिर ये वाला पार्ट हो गया कि बैंकिंग एंड फाइनेंस से देखे जाए तो उन्नीस से बीस हो गए आपके पास, है ना। रिपोर्ट्स एंड स्कीम्स की अगर बात कर ले तो बारह से पंद्रह हो गए, और अदर करंट अफेयर्स में तीस क्वेश्चन आपके अप्रॉक्स में रहते हैं बेसिकली। तो इस तरह से पूरे के पूरे अस्सी क्वेश्चन की जो है इसकी फ्रेमिंग रहने वाली है आप सबके सामने, है ना। तो इसको अच्छे से देख लीजिएगा कि ये, और देखो ये स्टैटिक वाला जो पार्ट है ना यार, ये तो चेंज ही होता ही नहीं है, ये तो चेंज ही नहीं होता, तो इसको तो शुरू से नोट्स बना बना के अपन कर सकते हैं, है ना। और देखो करंट अफेयर्स में अगर देखा जाए ना तो जो आपका एग्जामिनेशन है उसे तीन महीने पहले, छः महीने पहले, है ना, तब तक का कर लोगे तो काम चल जाएगा। थ्री मंथ का मतलब देखो बहुत ज़्यादा क्या होता है, जैसे जो एग्जामिनेशन है उसके तीन महीने पहले का भी अपने अच्छे से कर लिया तो काम चल जाएगा, है ना। अब लेकिन ये मत करना कि सर जब एग्जामिनेशन रहेगा तो उसके तीन महीने पहले हम पढ़ना शुरू करें। अभी से पढ़ोगे, अभी से पढ़ना शुरू करो, थोड़ी हैबिट हैबिट डालो अपनी अच्छे से, नोट्स बनाने की थोड़ी सी हैबिट डालिए, है ना, क्योंकि ये सब चीज़ें ऐसी ना यार जिसमें अपने को थोड़ी हैबिट डालना पड़ती है, अपने को हैबिचुअल होना पड़ता है। जैसे जैसे हैबिचुअल बनो बनोगे आप लोग तो उतना ज़्यादा आप अच्छे से कर पाओगे इसके अंदर, एकदम से कुछ नहीं होता कभी भी, है ना। तो ध्यान रखो इसको अच्छे से करना है। देन अब अगर हम बात कर लें अगले वाले पार्ट की, तो सर जो सिलेबस आपके पास है किसका, है ना, इकोनॉमिक्स एंड सोशल इश्यूज का, इसी ई एस आई का। तो ई एस आई में देखिए ये आपका पूरा का पूरा सिलेबस दिया हुआ है, है ना, और इसी तरह का सिलेबस आपका इधर भी इस बार भी रहने वाला है, जिसके अंदर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट्स हो गए आपके पास में, इंडियन इकोनॉमिक्स हो गए जिसके अंदर से काफ़ी सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, है ना, ग्लोबलाइजेशन वाला पार्ट हो गया इसके अंदर से, सोशल स्ट्रक्चर इन इंडिया, है ना, जिसके अंदर मल्टी कल्चरिज्म हो गया, डेमोग्राफिक ट्रेंड्स हो गया, है ना, अर्बनाइजेशन एंड माइग्रेशन हो गया, जेंडर इशू हो गया, सोशल जस्टिस हो गया। तो ये सारे के सारे पार्ट्स आपको ई एस I के अंदर कवर करना पड़ेगा, है ना। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, फेज टू के अंदर आएगा आपके पास, है ना। और रितिका मैम कवर कर ही रही इस चीज़ों को अच्छे से, है ना, तो उनके साथ आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो, राइट। चलिए उसके बाद में अगर हम बात कर लें किसकी, पेपर टू जो डिस्क्रिप्टिव है, मतलब जो राइटिंग स्किल्स वाला आपका पास पार्ट है, है ना, तो उसके अंदर भी आपको प्रिपरेशन तो करनी है अच्छे से। चलिए देन फिर अगर बात कर ले किसकी, जनरल जनरल फाइनेंशियल मैनेजमेंट की, तो जनरल फाइनेंशियल मैनेजमेंट में ये सारी की सारी चीज़ आपके पास रहने वाली है, है ना। फाइनेंशियल सिस्टम, इसके अंदर आपको अलग अलग चीज़ें रहेगी। और देखो जो आर बी साइड से उसको तो विजिट करना ही करना है, है ना। आर बी सर्कुलर्स वगैरह वगैरह हो गए तो वी सर अच्छे से करवा ही रहे हैं आपको उन सबको, तो वो ध्यान से करिएगा अच्छे से, है ना, ठीक है। फाइनेंशियल सिस्टम के अंदर जाएंगे तो structure and structure and function of financial institutions, function of Reserve Bank of India हो गया आपके पास में, बैंकिंग सिस्टम इन इंडिया हो गया आपके पास में, recent development in global financial system and its impact on Indian financial system, right. उसके अलावा role of information technology in banking and finance, इसमें क्या होता है, non banking system, development in digital payments, है ना। और देखो इसमें भी क्या रहता है ना कि जो करंट इश्यूज रहते हैं या फिर जो करंट टेक्नोलॉजी वगैरह है उस पर भी क्वेश्चंस बनने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, तो उस पर भी थोड़ा थोड़ा काम करते रहिएगा। इसलिए न्यूज़पेपर रीडिंग जब करोगे ना तो उसके तो बहुत सारे फायदे हैं आपके पास, बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और उसका फ़ायदा आपको क्वांट के अंदर भी देखने को मिलेगा, क्योंकि वहाँ पर भी आपकी रीडिंग हैबिट <laughs> लगेगी। रीजनिंग के अंदर भी आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि जब हमारे पास पजल आती है, है ना, तो पजल को प्रॉपर तरीके से रीड करना, सेटिंग अरेंजमेंट रहता है उसको प्रॉपर तरीके से रीड करना, उनको अरेंज करना, ठीक है, तो रीडिंग हैबिट आपकी वहाँ पर भी काम आएगी। तो हम बार बार जो रीडिंग हैबिट पर दे रहे हैं क्योंकि उस पर काम करना ज़रूरी है यार दोस्त आपको, ठीक है। फिर फाइनेंशियल मार्केट की अगर बात करें तो प्राइमरी एंड सेकेंडरी मार्केट हो गया आपके पास में, फॉरेक्स मनी, बॉन्ड, इक्विटी, ये सब चीज़ें इसमें पूछी जाएगी, फंक्शन, इंस्ट्रूमेंट्स, रिसेंट डेवलपमेंट्स, ये सारा पार्ट, ठीक है। उसके अलावा इसमें और देखेंगे तो जनरल टॉपिक्स में आपका आ जाएगा financial and risk risk management हो गया, बेसिक्स ऑफ डायबिटीज़ हो गया, global financial market and international banking, है ना। फिर आपका हो गया कि फाइनेंशियल इंक्लूजन्स हो गए, alternate source of finance, private and social cost benefits, public sectors, right. उसके अलावा देखा तो corporate corporate governance in banking sectors, the union budget हो गया आपके पास, basics of accounting and financial systems हो गए, है ना, इन्फ्लेशन हो गया, इन्फ्लेशन डेफिनेशन, ट्रेंड, एस्टिमेट्स, है ना। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपके पास एफएम से रिलेटेड है, राइट, ठीक है। और दोस्तों देखो, अब जैसे बात आती है आपके दिमाग में कि सर इतना सब कुछ हमने देख लिया है, राइट, है ना, बहुत ज़्यादा मतलब ज़्यादा लंबा वीडियो हो गया वैसे ये, तो काफ़ी सारी चीज़ें अपन ने देख ली है, है ना। एक्चुअली यार ये बताना ज़रूरी था क्योंकि अगर जब जो बच्चा जो भी बच्चा प्रिपरेशन शुरू करता है ना तो उसके दिमाग में ना ढेर सारी चीज़ें चलती रहती है, सर ऐसा क्या होगा, वो क्या होगा, ये क्या होगा। तो इसलिए हमने क्या सोचा कि एक वीडियो बना देते हैं, और उसके बाद भी अगर आपके कोई डाउट्स बनते हैं, कोई क्वेरी बनती है आपकी कि सर मुझे ये क्या, मतलब जो भी आपके दिमाग में जो भी चीज़ आ रही है, तो इस वीडियो के बाद, ये वीडियो एंड होने के बाद कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट शेयर कर देना आप लोग कि किस किस चीज़ों की मतलब मतलब जो भी आपके डाउट्स बन रहे हैं, जो भी आपकी क्वेरीज है, है ना, हम कोशिश करेंगे जो भी आपकी क्वेरीज रहेगी उसके ऊपर प्रॉपर वीडियो बना दें, है ना, ताकि अगर वो आपका डाउट है तो हो सकता है किसी और बच्चे का भी डाउट हो, राइट, तो उनके सबके डाउट्स एक तरह से क्लियर हो जाएँ, है ना। तो इस वीडियो के माध्यम से अपन ने सारी की सारी चीज़ें जान ली है, अब सब कुछ आपको पता चल गया है। अब आपके दिमाग में घूम रहा होगा सर एग्जाम डेट भी लिखा था बाहर, है ना, बाहर सबसे स्टार्टिंग में एग्जाम एग्जामिनेशन डेट भी तो लिखा था। तो दोस्त देखो, एग्जामिनेशन डेट ना एग्जैक्ट बताना तो पॉसिबल नहीं किसी के लिए भी, कोई भी नहीं बता सकता आपको कि एग्जाम डेट ये होगी आपके पास। एक राउंड ऑफ चलता है, है ना, बोलते हैं ना अप्रोक्सीमेट वाला पार्ट, तो वो अप्रोक्सीमेशन वाली कंडीशन चलती है यहाँ पे, है ना। हम लोग क्या करें, मतलब जैसे जो लास्ट ईयर वाला पार्ट था उसी को थोड़ा सा रेफरेंस मान के अगर हम लोग चले, सो दोस्त देखो, RBI Grade B का जो नोटिफिकेशन था ट्वेंटी सिक्स अप्रैल अप्रैल में अप्रैल में आया था, ट्वेंटी सिक्स अप्रैल में आया था शॉर्ट नोटिफिकेशन, और नाइन्थ ऑफ मई को उनने डिटेल्ड दे दिया था। छब्बीस अप्रैल को शॉर्ट, नाइन्थ ऑफ मई को डिटेल्ड, डन है, ठीक है। तो आपको डिटेल्ड नोटिफिकेशन मिल गया, कब मिल गया, उन्नीस सॉरी नाइन्थ ऑफ मई को आपको डिटेल्ड नोटिफिकेशन मिल गया, बढ़िया। आपने नौ मई को देखा कि चलो चलो नोटिफिकेशन आ गया है, है ना, अब एग्जाम ने अपनी प्रिपरेशन शुरू कर देते हैं। काफ़ी सारे बच्चे ऐसे थे, पहले तो वो शॉर्ट नोटिफिकेशन पर बिलीव नहीं करते हैं कि शॉर्ट नोटिफिकेशन ऐसे सारी तो फेक है, है ना, क्योंकि सर्कुलेट होता है हर जगह पर वो। और फिर नाइन को जब डिटेल्ड आ गया तब बच्चों की नींद खुली कि सर अब तो प्रिपेयर करना RBI Grade B के लिए। और उस टाइम पर आप देखो ढेरों बच्चे भागते हैं फिर, है ना, ढेर सारे बच्चे भागते हैं। लेकिन उनमें उनका सिलेक्शन थोड़ी ना होगा यार। अब दो महीने, अब देखो टाइम कितना मिला था, आप खुद देखिए ना कि नाइन्थ ऑफ मई को आपका डिटेल नोटिफिकेशन आ गया। अब मई के बाद में आपके फॉर्म भरना शुरू हो गए भाई, है ना, कब से फॉर्म भरना शुरू हो गए, नाइन्थ ऑफ जून उन्होंने लास्ट डेट कर दी, ठीक है, और उसके बाद में नाइन्थ ऑफ जुलाई को आपका एग्जाम उन्होंने कंडक्ट करा दिया, भाई साहब एग्जाम दो, मतलब जून और जुलाई दो महीने टाइम मिला। दो महीने में बच्चा क्या क्या प्रिपेयर करेगा? आपने अभी आपने पूरा सिलेबस देख लिया कि सिलेबस में इतनी सारी चीज़ें हमें कवर अप करनी है, तो दो महीने में करना पॉसिबल है? नॉट पॉसिबल, कर ही नहीं पाएगा वो। तो फिर क्या होगा? फिर कुछ नहीं होगा। फीस भरी है, है ना, आ, मतलब ये जो फॉर्म भरेंगे फीस जाएगी उनकी, होना कुछ नहीं है, फिर अगले साल की प्रिपरेशन के लिए करेंगे, फिर छोड़ देंगे, फिर नोटिफिकेशन का वेट करेंगे, फिर फॉर्म फिलअप करेंगे, फिर नहीं होगा सिलेक्शन। टाइम देना पड़ता है दोस्त, राइट। तो अगर इसके अकॉर्डिंग देखें तो इन्होंने सिर्फ दो ढाई महीने का टाइम दिया है बच्चों को एग्जाम के लिए और हो गया काम उनका, ठीक है। और उसके अलावा अगर आप बात कर लोगे किसकी, फेज़ टू के एग्जामिनेशन की, तो फेज़ टू की एग्जाम डेट भी आप देख लीजिए, जुलाई जुलाई खत्म कहानी इनकी, ठीक है, राइट। तो ये डेटा है दोस्त। अब इसी को हम थोड़ा सा अगर दिमाग में रखें, अगर इसी को थोड़ा सा दिमाग में अगर रखें कि सर अप्रैल के आसपास की कहानी अगर बन रही है हमारे पास में, है ना, तो दोस्त फेब से या फिर फेब फेब बोलो या फिर मार्च बोल लो आप लोग, है ना, तो इससे अप्रैल अप्रैल के बीच में, अप्रैल के बीच में आपको कहीं ना कहीं देखने को मिल जाएगा नोटिफिकेशन इसका, है ना, 2024 का, 2024 का नोटिफिकेशन आपको इसी दौरान देखने को बिल्कुल मिल जाएगा, समझ रहे हो, ठीक है। तो अब क्या चल रहा है, देखो अक्टूबर तो गया ऑलमोस्ट खत्म है, है ना, नवंबर बचा है, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मतलब मोटा मोटा करके अगर देखा जाए तो सिक्स मंथ का टारगेट, मतलब सिक्स मंथ हमारे पास है, है ना। और देखो सिक्स मंथ क्या है, एनफ है आपके लिए प्रिपरेशन करने के लिए, है ना। लोग अलग अलग आपको स्ट्रेटेजीज बताएंगे, छः महीने में RBI grade B क्रैक करो, फिर चार महीने में RBI Grade B क्रैक करो, फिर तीन महीने में RBI Grade B क्रैक करो, राइट। लेकिन थोड़ी असलियत जान लो कि प्रिपरेशन में आपको टाइम देना पड़ेगा, सिलेबस सारे के सारे कंप्लीट करना पड़ेंगे, फेज़ वन के भी, फेज़ टू के भी, है ना। देखो आपको फेज़ वन कंप्लीट करना है, फेज़ टू भी कंप्लीट करना है, इंटरव्यू के लिए भी प्रिपेयर करना है खुद को, डिस्क्रिप्टिव राइटिंग के लिए भी प्रिपेयर करना है। बच्चे इस पर ध्यान ही नहीं देते हैं। डिस्क्रिप्टिव राइटिंग भी आपको अच्छे से करनी है, आपको प्रैक्टिस होना चाहिए उसके ऊपर, नहीं तो एग्जामिनेशन में परफॉर्म नहीं कर पाते हम लोग, समझ में आ रहा ना। तो प्रिपरेशन में टाइम दो अपने आप, है ना, और जितना जल्दी शुरू कर सकते हो उतना ज़्यादा बेहतर होगा आप सभी के लिए, राइट। चलिए तो दोस्तों आई होप कि ये वीडियो जो है पूरा का पूरा आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, है ना, ये हेल्पफुल रहा होगा आपके पास। आपका टारगेट अगर RBI Grade B एग्जामिनेशन है, आपके पास दो ऑप्शंस हमने बताए, आ, मतलब दो ऑप्शंस आप कर सकते हो, या तो सेल्फ स्टडी कर लो। सेल्फ स्टडी में आपको रिसोर्सेज ढूंढना पड़ेंगे, वाईटी चैनल पर काफ़ी सारा मटेरियल आपको मिल जाएगा, अलग अलग वाईटी से पढ़ लो, पढ़ सकते हो। आपको नोट्स प्रिपेयर करना पड़ेंगे, थोड़ा टाइम उस पर एक्स्ट्रा देना पड़ेगा आपको, वो भी पॉसिबल है। अदरवाइज आप किसी भी एक सोर्स को पकड़ो, उनके साथ उनको उन पर ट्रस्ट करो और उनके साथ अपनी प्रिपरेशन शुरू कर दो, वो भी कर सकते हो। तो अगर आप कोई पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हो, आई रिपीट, अगर आप कोई पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हो, ये आपके ऊपर है, है ना, करना ना करना, तो क्या कर सकते हो, किस तरह से ज्वाइन करना है, लेट मी शो यू.
कि आज क्या है, विजयदशमी है, है ना, दशहरा है आज, तो Adda247 के सारे महापैक्स के ऊपर आपको डबल वैलिडिटी के साथ साथ एटी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो कैसे क्या ज्वाइन कर सकते हो, लेट मी शो यू, एक मिनट ज़रा दीजिएगा, है ना। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो, और जो बच्चे नहीं करना चाहते तो इट्स ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं। आपके पास बैंक महापेक प्लस का ऑप्शन है या फिर रेगुलेटरी बॉडीज महापेक है। तो कैसे करना है ज्वाइन, सबसे पहले विजिट करें आप Adda247 पर, राइट, और पहली वाली लिंक पर क्लिक कर लीजिएगा दोस्त। पहली वाली लिंक पर क्लिक करने के बाद अगर आप ग्रेड बी के लिए प्रिपेयर करने वाले हो तो इसको थोड़ा सा ऐसा स्क्रॉल डाउन करना, इस तरह से स्क्रॉल डाउन करना, ठीक है, दिख रहा है। और स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ देखना कहीं आरबी नजर आ रहा है कि आपको नहीं नजर आएगा तो थोड़ा सा इसको इधर साइड करना। पहले आपने ऊपर नीचे किया और फिर साइड में कर लिया इस तरह से, ठीक है। तो इसमें फाउंडेशन बैचेस नजर आएंगे, अपने को RBI Grade B पर जाना है तो ये RBI Grade B रहा, इस पर क्लिक कर लो। RBI Grade B पर जैसे ही क्लिक करोगे दोस्त तो आपको यहाँ पर नजर आएगा RBI grade B officers three point O, या तो ये ज्वाइन कर लो। अगर इसको ज्वाइन करेंगे आप लोग तो आपको ये बैच मिल जाएगा आराम से, ठीक है, डबल वैलिडिटी के साथ में, ठीक। और ये बैच भी अभी नया ही बैच है तो अगर आप ज्वाइन करना चाहो इसको कर सकते हो, ऑफिसर्स थ्री पॉइंट ओ है। अदरवाइज आपके पास बेस्ट ऑप्शन होगा बैंक महापेक प्लस का। कौन सा ऑप्शन आपके पास है? बैंक महापेक प्लस, जिसके अंदर बैंकिंग के सारे एग्जामिनेशन, रेगुलेटरी बॉडीज के एग्जामिनेशन सब कुछ कवर होंगे इसमें। आपको जाना है बाय नाउ पर, है ना। यहाँ पर इंटर रेफरल कोड बोले तो Y seven one zero, referral code क्या लगाओगे यहाँ पर, वाई सेवन वन जीरो लगा दीजिएगा और इसको कर दीजिएगा अप्लाई, इसको कर देंगे आप लोग अप्लाई, ठीक है। तो आप लोग देख पाओगे कि सर ये जो कोर्स है वो लेस देन सिक्स थाउजेंड में आपको मिल रहा है, भाई छः हज़ार से कम में आपको मिल जाएगा, है ना। और इसके अंदर आपको अगर देखना कि भाई क्या क्या मिलने वाला है तो देखो live class, video classes, test series, e books, सब कुछ मिलेगा। अगर कोई क्लास आपने मिस कर दी तो उसको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में देख सकते हो। जैसे आज दशहरा है, आज कुछ क्लास हुई थी, कुछ बच्चों ने नहीं देखी तो वो कल उनको देख सकते हैं, रिकॉर्डेड फॉर्मेट में उनको क्लासेस मिल जाएगी, है ना। पीडीएफ नोट्स आपको मिल जाते हैं, हैंड रिटन नोट्स भी आपको मिल जाते हैं, है ना। हमारी जो टीम है वो हैंड रिटन नोट भी आपको प्रोवाइड कर देती है। और जो भी अगर आपकी क्वेरीज होती है वो आप फैकल्टीज़ के साथ डिस्कस कर सकते हो, ठीक है। आपको एक इंडिविजुअल ग्रुप्स होते हैं फैकल्टीज़ के, है ना, वहाँ पर आप इंटरेक्ट कर सकते हो फैकल्टीज़ के साथ में। कोई भी डाउट अगर आपका आता है तो वहाँ उनके साथ डिस्कस करो, वो प्रॉपर आपको रिस्पॉन्स करेंगे, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं इन बैचेस के अंदर, ठीक है। आप चाहो तो ज्वाइन करो, नहीं ज्वाइन करना इट्स ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप यूट्यूब वगैरह से पढ़ लो, है ना, थोड़ा मार्केट का एनालिसिस कर लो, कहाँ के कोर्सेज बेस्ट है, और उसके बाद आप ज्वाइन करिएगा, ठीक है। चलो दोस्तों, तो आज के लिए इतने ही रखते हैं। ध्यान रखिएगा, अगर आपको ज्वाइन करना है इस ज्वाइन को ज्वाइन करना तो इस रेफरल कोड का यूज़ कर सकते हैं, है ना। आई थिंक ये विजिबिलिटी होगी इसकी प्रॉपरली। रेफरल कोड होगा आपके पास कितना, वाई सेवन वन जीरो। क्या होगा, Y seven one zero for maximum discounts. Okay दोस्तों, so thank you so much, thank you so much for joining this session. Bye bye, take care. अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसको शेयर ज़रूर करें ताकि और बच्चों तक ये पहुंचे। Thank you, bye bye.